क्या आप भी करते हैं नहाते समय ये गलतियां आप यह तो जानते ही होंगे कि नहाने से तन के साथ साथ मन भी सुद्ध वशाफ हो जाता है इसलिए नहाना हमारे लिए बहुत ही आवश्यक होता है रोज असनान करते समय यह गलतियां आपकी सेहत और सूरत दोनों बिगार सकती हैं असल में आप भी सुबह असनान करते समय यह पांच गलतियां करते हैं तो आज ही साथान हो जाएं यह आपके स्वास्त के लिए नुकसान देह साथ हो सकता है क्योंकि आज हम आपको ऐसी पांच गलतियों के बारे में बता रहे हैं जो किसी को नहीं करने चाहिए नमबर एक अक्षर व्यक्ति सर्दियों के मौसम में गर्म पानी से नहाना पसंद करते हैं लेकिन ज्यादा गर्म पानी से नहना आपकी तवचा के लिए बहुत नुक्सान दायक होता है क्योंकि इससे आपके सरीर में जुरियां परने लगती है जिसकी वजह से आपकी तवचा में उम्र से पहले ही बुढ़ापा जहलकने लगता है दुनिया के आज परतेक बैक्ती नहने के लिए साबुन और सेंपू का इस्तेमाल करते हैं परन्तु क्या आप जानते हैं कि साबुन और सेंपू का इस्तेमाल बार बार नहीं करना चाहिए क्योंकि यह केमिकल युक्त होता है जो आपके सरीर के लिए नुक्सान दायक होता है इसलिए इसका इस्तेमाल कम से कम करें। नमबर तीन, असनान करते समय भूल कर भी नहाने के पानी को सीधे सिर पर न डालें। इससे स्ट्रोक आने का खत्रा बना रहता है। विशेसग के अनुसार इस इस्तिती में नर्वस सिस्टम डिस्टर्ब होता है और श्ट्रोक आने का खत्रा रहता है इसलिए नहाते समय हमें साथ सबसे पहले पैरों पर पानी डालना चाहिए नमबर चार बहुत देर तक असनान करना सिहत के लिए नुकसान दायक होता है अगर आप भी अधिक देर तक असनान करते हैं तो यह जान लेजिए यह आपके लिए कताई फाइदे मंद नहीं है इसलिए आप अपने सरीर की तवचा को खूब सूरत और स्वस्त बनाए रखना करते हैं तो कभी भी अधिक देर तक असनान न करें क्योंकि ऐसा करने से आपकी तवचा सुस्क पर जाती है और तवचा कई तरह के रोग से ग्रसित हो सकते हैं नमबर पांच असनान करने के बाद बैक्ति को कभी भी अपने सरीर को रगर रगर कर तोलिये या गमचे से साफ नहीं करना चाहिए क्योंकि ऐसा करने से आपके सरीर में मौजूद नमी पूरी तरह खत्म हो जाती है जिससे हमारी तवचा पर खुसकी बनी रहती है दोस्तों अगर यह कहनी आपको अच्छी लगी हो तो आपसे निवेदन है कि आप अपने इस चैनल को लाइक करें सेयर कर और सबस्क्राइब चरूर करें जै हिंद